सो गाइस इछड़ों में आपको सभी बारा टीमों के हेड कोचेस एंड असिस्टेंट कोचेस के बारे में बताने वाला हूँ यहाँ पे डूडल साथ टीमों ने अपने हेड कोचेस को बदल लिया है इस दो में सबी टीमों के head coaches के बारे में जानने को मिल जाएगा वीडियो बहुत ही interesting होने वाला है वीडियो को हैंड तक ज़ओ देखेगा सुगाइस बना दरी किये एक और नई वीडियो को सुरू करते हैं तो लोगस आप स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बेंगलोडू बुल से तो आप बेंगलोडू बुल की टीम के head coach सीजन नाइन में रंदिर सहरावा सर देखने को मिल जाएगे बेंगलोडू बुल की टीम एक मातर ऐसी टीम है जिनोंने अभी तक अपना head coach नहीं बदला है रवी सेटी सर देखने को मिल जाएगे पटना पारेट्स के head coach and assistant coach अभी तक announce नहीं हुआ है अब यहाँ पे पुनरी पल्टन की बात करते हैं पे पुनरी पल्टन के टीम ने भी एक मन्त पहले ही अपना नया head coach announce किया था जो ही यहाँ पे बीसी रमेश सर थे बेंगॉल वोर्रेस के head coach इस season पुनरी पल्टन के head coach होने वाले अब defending champion दबंग दली की बात कर ले तो तो यहाँ पे दबंग दली के head coach season 9 के लिए Christian Hudda सर रहने वाले and assistant coach समसेर सिंग सर रहने वाले है previous season दोनогी head coach and assistant coach दबंग दली के ते अब यहाँ पे हरियाना Steelers के बात करते हो तो तो यहाँ पे हरियाना Steelers के head coach इस season मनपृस स्थिंग सर रहने वाले and assistant coach नीर गुलिया सर रहने वाले auction से पहले हरियाना Steelers के team पीछले season गुच राजायन्स के ते लेकिन इस season हर्याना सीयस को कोचिंग करते हुए दिख जाएगे अब यहाँ पे जैपुर पिंक पैंथरस की बात करते हैं पिछले season संझी बालियन सर हैड कोच दे एंड असिस्टेंट ़ॉच ऊपेंदर सिंग सर थे अबिकोस राम मेर सिंग सर इस बार हमें गुजराथ जाइन्स के हैट कोच के तौर पे देखने को मिल जाएगे और वहीं पे असिस्टेंट M.V. सुन्दरम सर देखने को मिल जाएगे दोनों ही डूओ यहाँ पे पटना पारेट्स के लिए कोचिंग करते थे लेकिन इस सिजन हमें गुजराथ जाइन्स के जर्सी में देखने को मिल जाएगे अब यहाँ पे यूपी ओधास की बात करते होते हैं यूपी ओधास के हैट कोच सेम रहने वाले जो यहाँ पे जस्वीर सिंग सर है लेकिन असिस्टेंट कोच में बदलाव किया है ऑक्षन से पहले अनाउंस कर दिया है कि यहाँ पे जीवा कुमार यूपी ओधा के असिस्टेंट कोच रहने वाले अब यहाँ पे तमिल तलाइवास की बात करते हो तो यहाँ पे तमिल तलाइवास की टीम के हैड कोच जे उदे कुमार सर रहने वाले पिछले सीजन भी तमिल तलाइवास के हैड कोच जे उदे कुमार सर थे और इस सीजन भी जे उदे कुमार तमिल तलाइवास के हैड कोच र पैट कोछ रहे किया है जो यहाँ पर के बास करेंसर सीजन वन की चैंप्येंट टीम जैपूर पिंग पेंट कोछ रह चुक हैं के बास करेंसर बेंगावल वर्यस के एड कोछ रहे गे अब यहाँ पर Northwest Titans की बात करते हैं सोट टेलगू टाइटन के टीम में अभी तक अपना coach वो अभी तक announce नहीं किया और auction table पे भी कोई भी ऐसा head coach देखने को नहीं मिला है तो में भी अभी कुछ दिनों में reveal कर दे कुछ surprise हो सकता है जो कोई भी सोच नहीं सकता है वो यहाँ पे head coach तेलकू Titans का बन जाए तो बाकी 11 टीमों के head coaches बता दिये अभी भी तेलकू Titans के टीम ने अपना head coach announce नहीं किया है और 6 टीमों का assistant coach भी बता दिया है बाकी के 6 टीम के assistant coach है उनका अभी फिलहाल कुछ भी अता पता नहीं है जैसी announce हो जाता है मैं आपको टेलिग्राम पे inform कर देना वालाव लिंक आपको description नहीं मिल जाएगा because टेलिग्राम पे आपको PKL के latest update मिल जाएगे तो उड़ों कोई पर end करते है I hope आपको ड़ा अच्छे लगी की विड़ा आपको थोरी पसना है इसो को like कर दीजे सायर कर दीजे चैनल को subscribe नहीं किया है मैं एक सब्सक्राइब कर लिजेगा और साथ बेल आइकन होल पर स्लाइक कर लिजेगा ताकि मेरी नुड़क नुड़िफिकेशन सबसे पहले आपके पास आजाए सो गाइस उम्मध आपको थोरी अच्छे लगी की मलते है कौन है इंट्रेस्टिंग उड़ेगा साथ अब तक लिए थैंक ये फॉर आचिंग गाइस गुडबाई